सबको नमस्ते। सो आज फिर से कबीर जी के कुछ शब्दों पे विचार करेंगे। मांगन मरण समान है, मत मांगो कोई भीख। मांगन से मरना भला, यह सदगुरु की सीख। तो कबीर जी मांगने के लिए कुछ बता रहे हैं कि मांगन मरण समान है, कि अगर हम मांगते हुए पाए जाते हैं इट्स एज गुड एज कि हम जीवित ही नहीं हैं। तो ऐसा क्या है? मांगने में ऐसी क्या बुराई है? और किस मांगने की बात कर रहे हैं कबीर जी? किस मांगने की बात कर रहे हैं? तो अगर हम अपना दैनिक जीवन देखें, अपने रिश्ते नाते, रिलेशनशिप्स, काम, वर्क प्लेस, जॉब, जीवन जो दैनिक जीवन है, हम कुछ ना कुछ मांग ही रहे होते हैं। हम में कुछ है, ऐसा लगता है कुछ हमारे अंदर एक आ, ऐसा घड़ा है जो कभी भरता नहीं है, जो माँगता रहता है। कुछ कुछ भी चाहिए उसको, कभी भी खाली नहीं बैठना, खाली बैठना उसको गंवारा नहीं है। खाली इन द सेंस कि वो चाह बरकरार रहनी चाहिए, कुछ ना कुछ चाहते रहो और अपना पेट भरते रहो, लेकिन पेट ऐसा है कि भरता नहीं है। अब किस तरह की चीज़ हम मांगते हैं? हम सबसे बड़ी चीज़ जो मांगते हैं वो है दूसरों से हम ये चाहते हैं कि तू बता कि मैं हूँ। जब तक तू मुझे पसंद नहीं करेगा, जब तक तू मुझे अप्रूव नहीं करेगा, जब तक तू एक स्माइल पास नहीं करेगा, तब तक मुझे पता नहीं चलेगा कि मैं हूँ। तो हम अपना होना दूसरों के ज़रिए हम जताना चाहते हैं कि कोई दूसरा बता दे कि मैं हूँ, आई ऑल्सो एग्जिस्ट. वैलिडेशन चाहते हैं दूसरों से। और ये एक या दो जनों की बात नहीं है, ये पूरा it's like a global phenomenon, this begging bowl that we have in our hands. It seems like a begging bowl and the quality of this begging bowl is कि इसमें जितना भी डालो, इस कटोरे में कितना भी डालो, उसका घड़ा भरता नहीं है। अगर इस जने से अप्रूवल मिल गया तो दूसरे से चाहिए। अच्छा, अगर अप्रूवल मिल गया दोनों से तो उसी से कुछ और चाहिए, लेकिन चाह बरकरार रहती है। एज इफ कि वो बेगिंग बोल जो है उसका पेट कभी भरता नहीं है। और हमें लगता है कि हम अपने लिए जीवन जी रहे हैं, हमें लगता है कि ये मांग कौन रहा है, मैं ही तो मांग रहा हूँ। हम कभी क्वेश्चन भी नहीं करते कौन मैं मांग रहा है, कौन है मेरे में जो ये माँगता रहता है, कभी क्वेश्चन नहीं करते। और हम इसको बोलते हैं कि ये मैं हूँ, ये मेरी ज़रूरत है, हाँ तो मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे अप्रूव करो, मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे प्यार करो, और वो प्यार उस तरीके से कभी मिलता नहीं है जिस तरीके से तुम चाहते हो।
कुछ ना कुछ कमी उसमें हमेशा रहती ही रहती है। और क्यों रहती है? क्योंकि कोई दूसरा आज तक पैदा नहीं हुआ जो हमें उस तरीके का प्यार दे सके जिस तरीके का हमारी एक्सपेक्टेशन है, डिमांड है। ऐसा कोई दूसरा पैदा नहीं हुआ। और मुझे लगता है कि शायद इसीलिए ऐसा कुछ बनाया होगा ताकि हमें बार बार ठोकर खा के पता लगे कि हम भरपूर हैं। हम दूसरों से रिश्ते नाते बिना स्वार्थ के भी रख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि तू मेरी जब तक एक्सपेक्टेशन और डिमांड पूरी कर रहा है या नहीं कर रहा है तभी तक मैं तेरे से चिपकी रहूँ। और हम चिपकते ही दूसरों से इसलिए हैं क्योंकि कुछ ना कुछ वहाँ स्वार्थ हमारा होता है। कोई दूसरा हमें होने का भाव हमारा पूर कर, पूरा कर रहा है। है ना? कैसे ये जो सो कॉल्ड रोमांटिक रिलेशनशिप्स कैसे शुरू होती हैं? वो ऐसे ही शुरू होती हैं कि आप जो कि इस जीवन में एक तिनके के समान हो, कोई ऐसा मिल जाता है जो तुम्हें बताता है, अरे वाह, तू भी कुछ है। At least in the beginning that love feels very special है ना? कि कोई तुम्हें स्पेशल बना रहा है। अरे भैया, हमने तो कभी सोचा ही नहीं कि हम सभी स्पेशल हो सकते हैं। इतना अनवर्थ हमारे अंदर कूट कूट के भरी हुई है कि हमने सोचा नहीं कि हम भी स्पेशल हो सकते हैं। अब ये बंदा कह रहा है, भाई तुम बड़े स्पेशल हो। तो उस बंदे पे बड़ा प्यार आता है कि वाह, तूने मुझे स्पेशल कहा। अब कुछ सालों बाद या शादी के बाद उस बंदे की प्रायोरिटीज चेंज हो जाती हैं। अब तुम उस बंदे के लिए उतने खास नहीं रहे, नयापन नहीं रहा जितना था। तो अब हम उस नएपन को फिर से खोजते हैं उसी बंदे के थ्रू कि तूने तो कहा था मैं स्पेशल हूँ, अब क्यों नहीं कह रहा मैं स्पेशल हूँ? ऐसी क्या गलती हो गई, ऐसी क्या गड़बड़ हो गई? फिर trying to please each other which never happens, you know, so many conflict, so many clashes happens. So क्या हम इन एक्सपीरियंसेस को एक जरिया बना सकते हैं ये जान लेने का कि वो जो भीख का कटोरा है हमारे हाथ में, जो हमेशा माँगता ही रहता है किसी से कि मैं कुछ हूँ, उसकी हमें ज़रूरत नहीं है। उसकी हमें ज़रूरत नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है? क्योंकि हम सब कुछ ना कुछ हैं, हम सब कुछ ना कुछ हैं। तो क्या हम अपने आप को वैलिडेट करना शुरू कर सकते हैं बिना किसी की ज़रूरत के? हाँ, हैं तिनके के समान ही, बट जो भी हैं खूबसूरत हैं। हर एक बंदा खूबसूरत है और खूबसूरत और भी ज़्यादा हो सकता है। धीरे धीरे अपने ऊपर काम करके हम अपना ही, you know, अपने आप को ही एज if कि एक पत्थर में से हम चुनते हैं, अपने आप को पत्थर में से निकालते हैं। You know, जैसे एक आर्टिस्ट पत्थर को ठोक ठोक के अपने आप को आ, उसमें से कोई एक इमेज निकालता है, कोई एक भगवान की मूर्त मूर्ति बनाता है। तो उसी तरह से हमारा काम यह है कि हम अपने आप पे क्या हम काम करना चाहेंगे।
या कब तक हम एक कटोरा लेके हर हर दरवाजे पे knock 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 no दे दो दे दो, भर दो भर दो, बताओ कि मैं कुछ हूँ, बताओ मैं कुछ हूँ, कुछ स्पेशल हूँ। सो, तभी कबीर कह रहे हैं मांगन मरण समान है, क्योंकि जब हम मांगते हुए जीवन बिताते हैं तो वो एक तरह से मरने के समान है। क्यों मरने के समान है? क्योंकि हम अपने लिए नहीं जी रहे, हम तो उस कटोरे के लिए जी रहे हैं जो कटोरा कभी भरना नहीं है। हमें लग रहा है वो कटोरा हमारा है, बट रियली में क्या अगर हमारा होता तो क्या हमें अभी भरपूर महसूस नहीं होता? उसमें ऐसा तो नहीं है कि सामान डला नहीं है कटोरे में, बहुत डाला गया है, छुटपुट छुटपुट बहुत सारे अप्रिसिएशंस मिले हैं, बहुत लोगों ने बोला है तुम तुम भी कुछ हो, बट भरता ही नहीं, घड़ा भरता ही नहीं। और हम पूरे जीवन भर उसके स्लेव की तरह, उसके गुलाम की तरह हम जीवन जीते हैं, उस घड़े के जो घड़ा कभी भर नहीं सकता। और ऐसा जीवन एक मरे हुए जीवन के समान है, क्योंकि हम अपने आप को पहचान ही नहीं पा रहे हैं कि हम जो हैं वो भरपूर हैं, हम अपने में पूर्ण हैं। तो क्या हम पूर्णता से जीवन शुरू कर सकते हैं कि पूरा जीवन एक अपूर्णता में ही निकालना है? तो तभी कबीर कहते हैं मांगन मरण समान है। तुम ये मत सोचना कि मांगते मांगते तुम एक अपने लिए जीवन जी रहे हो, तुम मांगते हुए एक गोस्ट के लिए, भूत के लिए जीवन जी रहे हो जो एग्जिस्ट भी नहीं करता, इल्यूजन। और अगर एग्जिस्ट करता होता तो कभी तो उसका पेट भरता नहीं भरेगा। क्यों नहीं भरेगा? क्योंकि वो इल्यूजरी है, है भी नहीं भी। तो तुम्हें लगता है खाली है, चलो भर दो, हम भरते हैं लेकिन ये भरता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि इसको ध्यान देने की कोई जरूरत नहीं है। जो है ही नहीं बट दिखता है कि है, अगर हम उसको भरते रहें तो वो तो कभी भी नहीं भर पाएगा। इससे पता लगता है कि वो एक इल्यूजन है, भरम है, और एक ऐसा भरम है जो पूरे जीवन पर्यंत कभी भी निकल सकता है, कभी भी अपीयर हो सकता है। तो हम कभी ये नहीं कह सकते कि मेरा कटोरा अब मैंने उल्टा करके रख दिया। कोई भी एक ऐसा मोमेंट निकल सकता है जिस समय वो कटोरा फिर सीधा होके खड़ा हो जाए, राइट। और इसी बात पे कबीर कहते हैं, चाह गई चिंता मिटी मनवा बेपरवाह, जिनको कुछ नहीं चाहिए वो शाहन के शाह। तो कबीर कहते हैं कि ये जो चाह है ना कि ये भर दे भर दे, कोई कटोरा भर दे मेरा, कोई मुझे बता दे मैं कुछ हूं, जब तक ये रहेगी तब तक हम भिखमंगे ही रहेंगे, तब तक हम मांगते ही रहेंगे। पहले हम नॉर्मल लाइफ में मांगते हैं, फिर स्पिरिचुअल सर्कल्स में जाके मांगना शुरू कर देते हैं। हम वहां भी हम बताना चाहते हैं कि हम भी कुछ हैं, हमें भी भाव दो, हमें भी इंपॉर्टेंस दो।
तो असली में जो शहनशाह कौन है, राजा कौन है, कबीर कह रहे हैं, चाह गई चिंता मिटी मनवा बेपरवाह, जिनको कुछ नहीं चाहिए। A person who is happy to be nobody, a person who does not want to be anybody, वो है शाहन का शाह। उसको पता लग चुका है कि कोई भी चीज दुनिया की, कोई भी इंसान इस जीवन में मुझे भर नहीं सकता, क्योंकि मैं भरपूर हूं। जिसने इस चीज को पहचाना वो है शाहन का शाह। अदरवाइज एक राजा या एक सीईओ भी भिखारी की तरह ही जीवन जीता है। कैसे? क्योंकि उसको भी चाहिए, कुछ ना कुछ चाहिए। तो क्या हम इन पंक्तियों को, क्या हम इन कबीर जी के इन शब्दों पे विचार विमर्श करें थोड़ा, इनके साथ सोएं, इनके साथ जिएं, देखें ज़रा कि ये क्या चीज़ है जो बता के गए हैं, बताना चाह रहे हैं। Not even in one line, हज़ारों लाइंस में तरह तरह से ये हमें बताने की कोशिश की है कि ये जो तुम भरने चले हो ये कटोरा, ये कभी भरेगा नहीं। तो कब तक जीवन जियोगे एक भिखमंगे की तरह? क्यों नहीं जीना शुरू कर देते एक शहनशाह की तरह जो भरपूर है। So living from abundance, you know that yes, I am rich, I am full, and now where would I want to spend time in this life? What is uh, seeming worthwhile for me where I want to spend time? So ये कुछ लाइंस ऑफ इंटरप्रिटेशन है और रिफ्लेक्शन है। इस पे डीपली जा सकते हैं हम, इनको, इसको लेके सो सकते हैं, इसको दिन में चिंतन मनन कर सकते हैं और मे बी कुछ और रेवलेशंस निकल के आए इन्हीं में से। धन्यवाद।